नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहाँ पर एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं। देश में कुछ इस तरह की स्थिति हो रही है कि इस टॉपिक पर कई सारे सवाल आप सभी की तरफ से मेरे पास आ चुके हैं और ये वो बात है जो मैंने आप सभी को पहले भी बता दी थी। जी हाँ, अगर आप सभी को याद होगा 2021 का साल खत्म हो रहा था और हम 2022 के साल की वो पूरी कैलकुलेशन कर रहे थे और उस समय मैंने कहा था कि 2022 का जो साल रहेगा ये एनिमल्स के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन वाला रहेगा। एनिमल्स को खासकर स्पेशली दूध देने वाले जानवर को और उसमें भी गाय को सबसे ज़्यादा परेशानियां महसूस होती हुई नजर आएंगी। ये बात मैंने बहुत क्लियर शब्दों में जब हम 2021 दिसंबर में बात कर रहे थे 2022 के बारे में, उस समय आप सभी से कही थी और कई सारे व्यूअर्स ने वो वीडियो देखा होगा एंड डेफिनेटली आप सभी को याद होगा ये स्टेटमेंट कि 2022 में एनिमल्स को प्रॉब्लम होगी। ये पूरा का पूरा स्टेटमेंट मैंने आपको एक्सप्लेन किया था और उसके बाद भी मैंने कई वीडियोस बनाए जिसमें मैंने बात करी थी कि एनिमल्स के लिए ये साल अच्छा नहीं है, एनिमल्स को बहुत ज़्यादा परेशानियां रहेंगी और किसी न किसी तरह से वो परेशान होते हुए नजर आएंगे। और हमारे देश में आज गायों की जो स्थिति है आप सभी से बिल्कुल छुपी हुई नहीं है। सभी जने जानते हैं कि किस तरह से lumpy virus जो है यहाँ पर वो फैलता जा रहा है और गायों के अंदर वो फैलता जा रहा है और जिस वजह से गायें मर रही हैं। और गाय को हम पूछते हैं, गाय को हम काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मानते हैं, हमारे जीवन का एक तरह से हिस्सा मानते हैं, जहाँ पर हम जानते हैं कि हर एक दान और पुण्य के प्रोसेस में गाय का बहुत बड़ा महत्व है। हर एक शुभ और अपशगुन में गाय का बहुत बड़ा महत्व होता है और इसीलिए जब इस तरह से गायों की जो हालत हो रही है उसमें हम काफ़ी ज़्यादा विचलित महसूस करते हैं, काफ़ी ज़्यादा परेशान महसूस करते हैं। आखिर कब तक ये परिस्थिति बनी रहेगी? ग्रहों में ऐसी कौन सी परिस्थिति यहाँ पर बन रही है जो जानवरों के लिए इतनी ज़्यादा खराब हो रही है और कब ये सिचुएशंस सॉल्व होते हुए नजर आएंगी? इसका एक ज्योतिषीय कैलकुलेशन जब मैंने आज किया आप सभी की रिक्वेस्ट पर, तो वो मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। देखिए, अभी जो समय चल रहा है और जो गोचर चल रहा है, सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर जो है शनि का जो प्रभाव है वो बहुत ज़्यादा इंपैक्टफुल नहीं आ रहा। इस वजह से यहाँ पर चीज़ें जो है वो परेशानियाँ देती हुई नजर आ रही हैं और इस वजह से इंसान और जानवरों के बीच में एक जो बैलेंस है वो बिगड़ता हुआ नजर आ रहा है। ये बात क्लियरली यहाँ पर दिखाई देती है। इवन दो नेचर की वजह से भी एनिमल्स को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है पिछले कई सालों में, और अगर आप देखेंगे तो पिछले एक दो तीन साल का जो स्ट्रक्चर है उसमें एनिमल्स और ह्यूमंस के बीच में जो बैलेंस है वो काफ़ी ज़्यादा बिगड़ा है और ये बैलेंस अब आगे पूरी तरह से सुधरने वाला नहीं दिखाई देता, ये बात बिल्कुल क्लियर दिखाई देती है। तो इसीलिए यहाँ पर ये जो समय चलेगा अभी आगे और एक साल दो साल जो रहेंगे आने वाले, ये ह्यूमंस और एनिमल्स के बीच के बैलेंस को ख़राब ही करते हुए नजर आएंगे। तो एक चीज़ तो क्लियर है कि आने वाले सालों में भी जानवरों को कोई बहुत जल्दी राहत मिल जाए इस तरह के योग तो नहीं दिखाई देते। और ख़ासकर ये साल, और मैंने स्पेशली कहा था कि अक्टूबर तक तो सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब रहेगी और अक्टूबर का महीना अभी तक भी नहीं निकला है, इसीलिए हम कह सकते हैं कि ये जो वायरस अभी फैल रहा है, ये जो वायरस अभी चल रहा है, ये वायरस गायों को अभी और परेशान कर सकता है। इसका इलाज आने में थोड़ा सा समय लगेगा अभी, और होपफुली अगर सब कुछ सही रहा तो फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर के बाद से इसके इलाज में थोड़ी सी प्रोग्रेस होते हुए नजर आएगी और नवंबर का महीना, दिसंबर का महीना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले यहाँ पर करने वाला है। गायें यहाँ पर कहीं ना कहीं बचते हुए नजर आएगी, सेफ होते हुए नजर आएंगी और ये वायरस का प्रभाव जो है वो थोड़ा सा डाउन होता हुआ यहाँ पर ज़रूर नजर आएगा। इसके पूरे पूरे योग बनते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट समय है जहां पर इस तरह के वायरस से हमारे देश में गायों को बचाया जा सकता है, देश और दुनिया में भी यहाँ पर इवन गायों को बचाया जा सकता है और एक प्रॉपर इनका मेडिकल ट्रीटमेंट यहाँ पर देखा जा सकता है। अगर इसके ऊपर रिसर्च चल रहा है तो ये पर्टिकुलर समय रहेगा जहां पर उस रिसर्च में सक्सेस मिलने के चांसेस यहाँ पर ज़्यादा रहेंगे और उस रिसर्च के सक्सेस से यहाँ पर गायों को कहीं ना कहीं बचाया जा सकता है। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो 2023 की भी जब मैं कैलकुलेशन आज कर रहा था तो उसमें ये चीज़ मैंने ज़रूर देखी कि जब जैसे ही गायों वाला सेगमेंट पूरा ख़त्म हो जाएगा, जैसे ही गायों को इस बीमारी से राहत मिल जाएगी, वैसे ही किसी और जानवर को किसी और बीमारी से परेशान होना पड़ेगा। मतलब कि there is a sequence, there is a chain कि एक वायरस के बाद दूसरा वायरस, दूसरे वायरस के बाद तीसरा वायरस, और ये चलता रहेगा। अभी दो तीन साल तक जो सिचुएशन रहेगी हमारे देश में और पूरी दुनिया में, हम किसी न किसी वजह से परेशान होते रहेंगे, एनिमल्स किसी न किसी वजह से परेशान होते रहेंगे। अभी हम एक सभी एक एक र्यूमर है या फिर एक कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि प्रोफेसी आप जो कि ये फैल रही है कि एक वायरस और आने वाला है, साइप्रस की तरफ से एक वायरस आने वाला है जो कि इंसानों के लिए बहुत ज़्यादा डेडली रहेगा। देखिए वैसे अभी ऐसी कोई कैलकुलेशन यहाँ पर नहीं दिखाई देती है, जो मेरा कैलकुलेशन है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको कहूँगा कि अभी आपको ह्यूमंस को तो स्पेशली डरने की ज़रूरत नहीं है किसी भी तरह के वायरस या किसी भी तरह की इस तरह की परेशानियों से। आप सभी बच सकते हैं आराम से और आप सभी अपने आप को बहुत आराम से आगे लेकर के चलने वाले हैं। तो इसीलिए आपको अपने दिमाग को रिलैक्स रखने की कोशिश करनी है। कुछ समय बाद हो सकता है बंदरों में कोई बीमारी आ जाए, कुछ समय बाद हो जाए किसी और जानवर में, डॉग्स में कोई बीमारी आ जाए या किसी और जानवर में किसी और तरह की बीमारी देखने को मिल जाए, तो ये ज़रूर यहाँ पर पॉसिबल रहेगा। और इसके साथ साथ ही इंसानों में भी किसी न किसी तरह की बीमारियां यहाँ पर कंटिन्यूसली चलती रहेगी। अभी जैसे आप देखिए डेंगू कितना ज़्यादा फैल रहा है, डेंगू कितना ज़्यादा परेशान कर रहा है। जैसे ही डेंगू ठीक होगा कुछ और नया वायरल फीवर यहाँ पर शुरू हो जाएगा and there is a process जो कि वो चलता रहेगा। So we will switch from one disease to another disease On a different level and ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करेगा, बट हमें मेंटली थोड़ा सा अनस्टेबल ज़रूर करता हुआ नजर आएगा, because the time is unstable right now. और ये जो समय है ये पूरी तरह से अनस्टेबल होता हुआ नजर आ रहा है। तो इसीलिए नेचर अनस्टेबल हो रहा है धीरे धीरे, एनिमल्स के साथ अनस्टेबिलिटी यहाँ पर दिखाई दे रही है और ह्यूमंस के साथ अनस्टेबिलिटी दिखाई दे रही है। So all the creatures on the earth is having some instability in their life also, in the countries also. इसीलिए एक वॉर वाली सिचुएशन है देखिए कंट्री में और सॉरी वर्ल्ड, uh, पूरे वर्ल्ड में यहाँ पर देखा जाए तो दो तीन कंट्रीज के बीच में इस तरह की सिचुएशन चल रही है और बाकी कंट्रीज उसके ऊपर अपने प्रभाव को लेकर के चलने की कोशिश कर रही है, वो एक यहाँ पर क्लियरली दिखाई देता है। सो काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो यहाँ पर धीरे धीरे फ्लक्चुएट करती हुई नजर आ रही हैं। यहाँ पर एक और चीज़ मैं इंपॉर्टेंट कहना चाहूँगा आप सभी से कि गायों में जो ये वायरस है इसमें शनि का तो रोल है ही है, इसी के साथ साथ शुक्र एक बहुत बड़ा रोल प्ले यहाँ पर कर रहा है और साथ ही साथ मंगलदेव जब तक बैलेंस नहीं हो जाते, मतलब कि मंगलदेव जब तक कर्क राशि को क्रॉस नहीं कर देते तब तक यहाँ पर थोड़ा सा पूरी तरह से एक तरह से कहूँ कि इस वायरस का चले जाना मुश्किल दिखाई देता है। इसीलिए 2023 एक तरह से इंपॉर्टेंट ईयर रहेगा जहां पर गायों में पूरी तरह से वायरस समाप्त हो जाएगा, इस तरह के योग दिखाई देंगे। और अभी थोड़ा समय लगेगा इस पूरी तरह से प्रोसेस को रिकवर होने में, इन गायों को रिकवर होने में। और हमारे देश में अगर देखा जाए तो डेफिनेटली गायों की संख्या कम होने वाली है। ये बात मैंने पहले भी कही थी कि हमारे देश में गायों की संख्याएं धीरे धीरे कम होती जाएंगी और हम सभी काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हुए नजर आएंगे। और खाने की चीज़ें और स्पेशली मिल्क प्रोडक्ट मैंने बहुत क्लियरली कहा था, क्योंकि एक तरफ देखिए जब प्रोडक्शन डाउन होता है तो यहाँ पर दाम बढ़ने लग जाते हैं और कुछ इसी तरह की चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो गायों के अंदर जो बीमारियां फैल रही है उसका सीधा का सीधा इंपैक्ट मिल्क पर पड़ेगा और मिल्क के बढ़ने की वजह से, मिल्क के जो दाम है वो बढ़ने की वजह से मिल्क प्रोडक्ट के दाम भी यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आएंगे और वहीं से खाने के प्रोडक्ट की महंगाई यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आएगी। तो ये एक इंपॉर्टेंट कैलकुलेशन आप सभी को समझनी चाहिए कि ये इनडायरेक्ट इकोनॉमिकल फ्लक्चुएशन यहाँ पर हो रहा है और ये इकोनॉमिकल फ्लक्चुएशन पूरी तरह से सामने आता हुआ नजर आएगा कुछ ही दिनों में और हम सभी इसके साक्षी रहेंगे। इसीलिए रिसेशन और kind of recession is stable in the India कि वो इंडिया में भी इंटरनली काम करना शुरू कर रहा है और बाकी सभी देशों में भी इसका प्रभाव यहाँ पर पड़ता हुआ नजर आएगा। तो इसीलिए आप सभी को सचेत रहना है, सभी को ध्यान रखना है और सभी कोशिश करें कि अपने, अगर आपके पास भी गाय है, अगर आप गायों को पालते हैं तो उनकी पूरी तरह से देखभाल करें, उनका पूरा पूरा ध्यान रखें और कोशिश करें कि उन्हें आप इस बीमारी से पूरी तरह से बचा पाएँ। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।